क्वेश्चन नंबर 19 करेंगे। क्वेश्चन नंबर 19, दोस्त आपका शैतान है, शैतानी कर रहा है, शैतानी से बचिएगा। आराम से तसल्ली से रीड आउट कीजिए, फिर देखिए क्वेश्चन नंबर 19। तो क्वेश्चन नंबर 19 हमें कह रहा है Sen Gupta and company employs a team of 8 workers who were paid rupees 30,000 per month each year in the year ending 31st December 15. At the start of 16, company raised salaries by 10% to 33,000 per month each. ठीक है, कुछ students ने फर्स्ट पार्ट का आंसर अभी निकाला है। On July 1 16, company hired 2 trainees at a salary of 21,000 per month. Workforce are paid salary on the first working day of every month, 1 month in arrears. 1 month in arrears on the first working day of every month. So that the employees, अब ये इसका मीनिंग आपके दोस्त ने खुद ही बता दिया, सोचना नहीं पड़ा आपको कहना क्या चाहते हैं, खुद ही बता रहा है। So that the employees receive the salary for January on the first working day of February. ठीक है, तो भाई सिस्टम ये है, सिंपल सा सिस्टम है।
सैलरी की पेमेंट कैसे हो रही है? जनवरी की सैलरी पे करते हैं फर्स्ट फेब को, तो फेब की पे करते हैं फर्स्ट मार्च को, ऐसे ही चलता है ये। नवंबर की, नवंबर की हम पे करते हैं फर्स्ट दिसंबर को और दिसंबर की हम पे करते हैं फर्स्ट जनवरी को, यानी कि अगले साल। ये हमारी कैश पेमेंट का सिस्टम है जो हम सैलरी देते हैं। ठीक है, अब आपसे क्या पूछा है, कई आंसर्स आ गए हैं अब तक, देखते हैं, शायद उम्मीद तो यही है कि आंसर आपका करेक्ट होगा। अब आपसे ये पूछ रहे हैं, सबसे पहले तो ये बताओ पी एंड एल अकाउंट में कितनी सैलरी जाएगी फॉर द ईयर 2016। ठीक है, अब जब हम पी एंड एल की बात करते हैं, पी एंड एल में कितनी सैलरी जाती है, जितनी सैलरी उस साल की होती है। ठीक है, आप सबका आंसर आ रहा है thirty four lakh twenty thousand. चलो चेक कर लेते हैं। 2016 की उतनी सैलरी जाएगी जितनी सैलरी बनती है। तो 2016 की सबसे पहले तो देखो हमारे 8 एम्प्लॉयज़ हैं, 8 एम्प्लॉयज़। सैलरी की पेमेंट कभी भी करो पी एंड एल में जाएगी पूरे 12 महीने की सैलरी। 8 एम्प्लॉय, 12 महीने की सैलरी, सैलरी हमारी है 33,000, क्योंकि इस साल से क्या हो गई थी सैलरी 33 हो गई थी। ये तो हो गई एम्प्लॉयज़ की, प्लस, प्लस हमारे पास है 2 ट्रेनीज, फर्स्ट जुलाई से रखा था तो सैलरी हो गई 6 मंथ की और सैलरी का अमाउंट है 21,000। ठीक है, तो देख लो कितनी सैलरी आ रही है, तो उम्मीद है यही आ रही होगी 34,20,000, है ना। तो सभी का आंसर ठीक था, सिर्फ एक ही स्टूडेंट का गलत था बस। तो वो जिसका गलत था आप चेक कर लो आपने क्या गलती की थी। तो 34,20,000 जो सैलरी हमारी पी एंड एल के अंदर डेबिट होनी है। अगला पार्ट कह रहे हैं एक्चुअली में आपने कितना दिया 2016 में, अमाउंट एक्चुअली पेड।
अब ये जो एक्चुअली पेड है इसमें देखो 2016 फर्स्ट जनवरी 16 इस दिन मैंने पेमेंट करी होगी पिछले साल दिसंबर की सैलरी की। ऐसी पेमेंट करें ना हम सैलरी की, हर महीने की सैलरी अगले महीने की फर्स्ट को। तो मैंने फर्स्ट जनवरी 16 को कौन सी सैलरी पे करी? थर्टी फर्स्ट दिसंबर 15, इस महीने की जो बनती थी। तो इस महीने की सैलरी हमारी बनती है हमारे 8 एम्प्लॉइज, कितने महीने की सैलरी? एक महीने की सैलरी, और ये सैलरी हमारी है तीस हज़ार रुपये, क्योंकि पिछले साल तो सैलरी कितनी थी हमारी? तीस हज़ार। क्वेश्चन कह रहा है 2016 में आपने पेमेंट कितनी करी है, तो मैंने कहा भाई ठीक है, सबसे पहले तो मैंने फर्स्ट जनवरी 16 को पेमेंट करी है पिछले महीने की, लास्ट ईयर के लास्ट मंथ की, दिसंबर की, एक महीने की सैलरी, रेट था थर्टी थाउजेंड, और कितने लोगों को दी मैंने? आठ एम्प्लॉयज़ को। ये तो हो गया पिछले साल का। फिर मैंने 2016 में इस 2016 की सैलरी दी कहाँ से कहाँ तक की? जनवरी 16 से लेकर के नवंबर 16 तक की। जनवरी की मैंने फेब में दे दी, फेब की मैंने मार्च में दे दी, अक्टूबर की मैंने नवंबर में दे दी, नवंबर की मैंने दिसंबर में दे दी, दिसंबर की सैलरी वो मैंने अभी नहीं दी क्योंकि वो मैं पे कब करूँगी? फर्स्ट जनवरी 17 को। तो यानी कि मैंने पे करी है 11 महीने की सैलरी, एम्प्लॉयज़ मेरे 8 हैं, सैलरी मेरी बढ़ गई है थर्टी थ्री थाउजेंड। ये सैलरी की पेमेंट करी मैंने एम्प्लॉयज़ को, साथ में मैंने पेमेंट करी अपने ट्रेनीज़ को। ट्रेनीज़ ने ज्वाइन किया था जुलाई में, तो जुलाई की पेमेंट कर दी, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, यहाँ तक की पेमेंट कर दी। कितने ट्रेनीज़ हैं? दो ट्रेनीज़ हैं। कितने महीने हुए? पाँच महीने हुए। सैलरी इनकी है इक्कीस हज़ार। तो ये हमारा amount actually paid as salaries, तो ये आप मुझे बता रहे हो थर्टी थ्री फिफ्टी फोर।
ठीक है, देखो आसान है, बस ध्यान से करना है, मुश्किल कुछ नहीं है, लेकिन हल्का सा भी ध्यान हटा तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो ये हमारी एक्चुअल पेमेंट है। अब देखते हैं last part, outstanding salaries as on thirty first December sixteen. तो भाई मेरी आउटस्टैंडिंग सैलरी ये सिर्फ एक ही मंथ की पेमेंट है जो मैंने नहीं करी है, बाकी सब पेड है। दिसंबर सिक्सटीन, सिर्फ ये वाला महीना, बाकी सब पेड है। तो मुझे सिर्फ ये देखना है दिसंबर सोलह की सैलरी कितनी बनती है, क्योंकि वो सारी की सारी आउटस्टैंडिंग है। तो आठ एम्प्लॉय, एक महीने की सैलरी कितनी है थर्टी थ्री, और दो ट्रेनी, एक महीने की सैलरी, इनकी सैलरी है ट्वेंटी वन। बस इतना ही रहता है, बाकी तो मैंने सारा पेमेंट कर चुकी हूँ मैं। ये आ गई हमारी आउटस्टैंडिंग सैलरी थ्री लाख सिक्स थाउजेंड। ये क्वेश्चन एज इट इज ICAI पूछ चुका है फाइव मार्क्स में, बिल्कुल सेम टू सेम यही वाला क्वेश्चन। तो आसान है, सिंपल है, लेकिन ध्यान से करना है। ध्यान से नहीं करेंगे तो फिर गलती होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं इस क्वेश्चन में। तो ये हमारी पूरी सिनेरियो है सैलरी का, कितना पूरे साल का बनता था वो पी एंड एल के अंदर है, कितना हमने पे किया वो कैश पेमेंट है, और कितनी पेमेंट हमने नहीं करी है वो हमारी आउटस्टैंडिंग सैलरी है। अब जहाँ तक ये बात है कि इसको पेपर में लिखेंगे कैसे, तो वो आप एक बार देखो। देखो इसको हम इस तरीके से लिखेंगे पेपर में, बिल्कुल सिंपल तरीका है, जो सॉल्व कर रहे हैं वही हम लिख कर आ रहे हैं। मतलब पेपर प्रेजेंटेशन मतलब कोई ब्यूटिफिकेशन नहीं है कि आपने बहुत सुंदर सुंदर डिज़ाइन बनाकर लिखा, नहीं। पेपर प्रेजेंटेशन मीन्स सिंपल एक प्रेजेंटेशन, हम हर चीज़ बता रहे हैं हमने कैलकुलेशन कैसे किया है। तो ये पेपर प्रेजेंटेशन है, इस तरीके से आपको पेपर में लिख कर आना है। देखिए आराम से देखिए, कोई डाउट है तो पूछिए।
तानिया कह रही है मैम सेकंड पॉइंट रिपीट कर दो। सेकंड पॉइंट मतलब amount actually paid as salaries. तो देखो हमने एक्चुअल पेमेंट 2016 में कितनी करी है, हमने जनवरी से लेकर के नवंबर तक की सैलरी दे दी है, हमारी सिर्फ दिसंबर की पेंडिंग है क्योंकि वो हम अगले महीने की फर्स्ट को देते हैं। तो हमने 11 महीने की सैलरी दे दी, तो हमने कहा भी देखो 8 एम्प्लॉय 11 महीने 33,000 ये हमने दे दिया। ऐसी हमने ट्रेनीज को दे दी, 2 ट्रेनी 21,000 की सैलरी 5 महीने, एक तो हमने ये पेमेंट कर दी, प्लस, प्लस मैंने 2016 में क्या किया होगा, दिसंबर 15 की सैलरी ये मैंने दी है फर्स्ट जनवरी 16 को, तो एक महीने की सैलरी 8 एम्प्लॉयज़ और 30,000 की हमारी सैलरी, तो ये हमारा सैलरी एक्चुअली पेड। ठीक है, क्लियर है? तो चलो आज के लिए इतनी ही प्रैक्टिस करते हैं, बाकी प्रैक्टिस जो है फिर हम कल की क्लास में करेंगे। कल की क्लास में भी हम Final Accounts की जो है प्रैक्टिस करेंगे ताकि और अच्छे से धीरे-धीरे हमें चैप्टर जो है समझ में आने लग जाए। ठीक है, तो चलिए फिर आज की क्लास हमारी यहीं तक। आज की क्लास में किसी को कोई डाउट हो तो प्लीज़ आप पूछ लीजिए, दोबारा देख लीजिए क्वेश्चंस, कहीं कोई डाउट हो तो आप पूछ लीजिए। तान्या कह रही है मैम अगर सेल्स माइनस प्रॉफिट करके निकालेंगे तो डेफिनेटली उस समय हम करेंगे profit on sales. Yes Tanya, एकदम करेक्ट आप समझ गए हो। हाँ जी, दिसंबर की सैलरी हमने इस केस में बस नेक्स्ट मंथ दी है, इसलिए यहाँ पर हम जो एक्चुअल सैलरी पेड निकाल रहे हैं तो पिछले साल का दिसंबर का हमने इस साल में पे किया है। हाँ, अम, आर्यन, मैंने अभी यही बात का मैं रिप्लाई कर रही थी कि हमने पिछले वाली दिसंबर की सैलरी क्यों ऐड करी है, क्योंकि हमने इस साल उसकी पेमेंट करी है जनवरी 16 में। दिसंबर 15 की सैलरी पे कब करेंगे हम, जनवरी 16 में।
युक्ता कह रही है मैम 2016 दिसंबर की सैलरी कब पे करेंगे? वो हम कब पे करेंगे बताओ? जनवरी 17 में। तो 2016 दिसंबर की सैलरी उसकी पेमेंट कब हो जाएगी? जनवरी 17 में हो जाएगी, ठीक है ना। तो चलिए आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए। तो आज की क्लास हमारी यहीं तक। Thank you so much and keep smiling.